स्वागत है दोस्तों आपकी अपनी पाठशाला में और मैं हूं आपका SDP Guruji. चलिए हम लोग शुरू करते हैं हमारी ऑपरेटर की जर्नी। दोबारा हम लोग सेकंड ऑपरेटर सेकंड कैटेगरी की तरफ रुख कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं Logical Operator. जिन लोगों ने इसके पहले का video नहीं देखा है जरूर देख लीजिए। आप लोगों ने Arithmetic Operator सबसे पहले समझ लेना है, उसके बाद ही आप लोगों ने Logical Operator की तरफ ध्यान देना है। तो हम लोग शुरू करते हैं Logical Operator. जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे तीन ऑपरेटर आप लोगों को देखने मिलते हैं Logical Operator की कैटेगरी में। पहला है AND, दूसरा है OR और तीसरा है आप लोगों का NOT. तो ये तीनों ऑपरेटर आप लोगों के पास मौजूद है। तीनों के तीनों नाम पर से ही पता चलता है लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए यूज होता है। मतलब हम लोग पर्टिकुलर कंडीशन चेक करेंगे, अगर हमारे कंडीशन सेटिस्फाई होते हैं, अगर हम लोगों के कंडीशन जो है वो फुलफिल होते हैं, तभी हम लोगों को क्या मिलेगा, इसके अकॉर्डिंग आप लोगों को आउटपुट मिलेगा। तो ज्यादा समय हम लोग वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली हम लोग शिफ्ट करते हैं किसकी तरफ, आपके आईडीएलई की तरफ। तो चलिए दोस्तों सीधा हम लोग implementation की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, दो वेरिएबल्स लूंगा। तो जैसे कि मैंने पहले वेरिएबल का नाम दे दिया var1, इसके अंदर मैं सेट कर रहा हूँ कुछ वैल्यू FALSE, ये मैंने वैल्यू सेट कर दी। इसके अंदर चेक कर लेते हैं क्या ये वैल्यू FALSE आ चुकी है। जी हाँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो FALSE ही वैल्यू आ चुकी है वेरिएबल 1 के अंदर। दूसरी वैल्यू वेरिएबल 2 के अंदर मैं लेता हूँ TRUE। अब आप लोग कहोगे कि ये वेरिएबल 2 की वैल्यू आ चुकी है या नहीं, देख लीजिए खुद ही अपनी आंखों से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो TRUE ये वैल्यू आ चुकी है। तो आप लोग कहोगे कि सर एक वेरिएबल में TRUE और एक वेरिएबल में FALSE, ऐसा क्यों किया? ये इसलिए किया ताकि आप लोगों को आउटपुट जो है प्रॉपरली आप लोगों को हर एक ऑपरेटर समझ में आ जाए। आप लोग देखिए यहाँ पे मैं सबसे पहला जो ऑपरेटर है हैश सिंबल मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ सिंगल लाइन कमेंट देने के लिए। तो यहाँ पे मैं सबसे पहला एग्जाम्पल जो है वो ले रहा हूँ AND operator का। ऑपरेटर का एग्जाम्पल यहाँ पे मैं सबसे पहले शो कर रहा हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं वेरिएबल 1 AND वेरिएबल 2 ये लिख रहा हूं। तो AND operator का पर्पस क्या होता है, जब भी आपका लेफ्ट हैंड साइड मतलब आपकी पहली कंडीशन और आपका राइट हैंड साइड आपकी दूसरी कंडीशन, अगर ये दोनों की दोनों कंडीशन TRUE होती है तभी आप लोगों को आउटपुट क्या मिलेगा, यहाँ पे TRUE मिलेगा। अब जैसे कि आप लोगों को पता है वेरिएबल 1 के अंदर क्या है FALSE और वेरिएबल 2 के अंदर क्या है TRUE। तो आप लोगों को यहाँ पे आउटपुट क्या मिलेगा, यहाँ पे आप लोगों को आउटपुट मिलेगा FALSE। अब अगर हम यहीं पर वेरिएबल 1 की वैल्यू सेट कर देते हैं, जैसे कि मैंने वेरिएबल के video में आप लोगों को रूल बताया था कभी भी हम लोग वैल्यू अपडेट कर सकते हैं, तो वेरिएबल 1 के अंदर मैं वैल्यू यहाँ पे TRUE सेट कर दे रहा हूँ और यहाँ पे मैं वेरिएबल 2 के अंदर वैल्यू सेट कर रहा हूँ TRUE।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। अब अगर मैं AND Operator के साथ ये ऑपरेशन परफॉर्म करूं, var one and var two, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आप लोगों को आउटपुट मिलेगा TRUE। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोनों के दोनों कंडीशन अगर आप लोगों की सेटिस्फाई होती है तभी आप लोगों को TRUE आउटपुट मिलेगा, किसमें, AND Operator में। अब हम लोग दूसरे ऑपरेटर की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा ऑपरेटर जो है हमारा वो है OR Operator. सो यहाँ पे मैं कमेंट में लिख रहा हूं OR Operator. उसके बाद हम लोग एग्जाम्पल देंगे। OR Operator की कंडीशन ये होती है, अभी हमारे पास var 1 में TRUE है और var 2 में भी हमारे पास TRUE अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं var और var 2 यहाँ पे कर रहा हूँ, वेरिएबल 1 और वेरिएबल 2 को कंपेयर कर रहा हूँ। OR Operator में और AND Operator में डिफरेंस क्या है? अगर AND Operator में दोनों कंडीशन TRUE रहे तभी आप लोगों को आउटपुट मिलेगा TRUE, लेकिन OR Operator में क्या है, दोनों में से एक भी आप, आप लोगों को कंडीशन अगर TRUE मिल जाती है तो आप लोगों को आउटपुट क्या मिलेगा, TRUE। तो यहाँ पे तो var 1 और var 2 की वैल्यू बाय डिफॉल्ट TRUE है, तो आप लोगों को आउटपुट तो मिलना ही है TRUE। तो मैं यहाँ पे दोबारा var 1, var 1 की वैल्यू मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, अपडेट कर देता हूँ। var 1 की वैल्यू मैं यहाँ पे FALSE कर देता हूँ और मेरी var 2 की वैल्यू जो है वो एज इट इज रख देता हूँ TRUE। अब हम लोग अपडेटेड वैल्यू के साथ ये ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, var 1 और var 2। तो अगर हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं दोनों में से सिर्फ एक की वैल्यू यहाँ पे TRUE है, फिर भी हम लोगों का आउटपुट क्या मिल रहा है, TRUE। तो OR Operator का मतलब यह है कि दोनों में से अगर आपकी एक भी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो आप लोगों को क्या मिलेगा, TRUE या आउटपुट मिलेगा। सो Logical Operators का आप लोगों को हमेशा आउटपुट Boolean फॉर्मेट में मिलेगा, एक तो आप लोगों को TRUE मिलेगा या तो फिर आप लोगों को FALSE मिलेगा। चलिए तीसरा और इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है जिसे हम NOT Operator कहते हैं। तो यहाँ पे मैं NOT Operator कमेंट में लिख देता हूं, NOT Operator. तो ये जो ऑपरेटर है इसको परफॉर्म करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, वेरिएबल 1 के अंदर की जो मेरी वैल्यू है इसके ऊपर मैं NOT Operator लगा देता हूं। सो var 1 के पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूं NOT और यहाँ पे मैं ब्रैकेट प्रोवाइड करवा देता हूं। तो NOT Operator क्या करेगा, निगेट करेगा, मतलब जो भी यहाँ पे हम लोग वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी रिवर्स वैल्यू आप लोगों को आउटपुट में मिलेगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो var 1 के अंदर अभी मैंने TRUE स्टोर किया है, तो आपको यहाँ पे NOT var 1 का आउटपुट मिलना चाहिए TRUE। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो var 1 के अंदर मैंने FALSE स्टोर किया था, आप लोगों ने NOT Operator के थ्रू उसका आंसर क्या कन्वर्ट कर दिया, TRUE। वैसे ही मैं यहाँ पे var 2 का वैल्यू यहाँ पे चेक कर लेता हूँ NOT के साथ। अगर मैं NOT of var 2 कर रहा हूँ, इसका मतलब यह है कि मुझे इसका निगेटेड वैल्यू मिलेगा। जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो var 2 के अंदर मैंने TRUE स्टोर किया है, तो आप लोग यहाँ पे आउटपुट मिलना चाहिए FALSE। जी हाँ दोस्तों, Logical Operator हमेशा आप लोगों को Boolean आउटपुट देंगे, एक तो TRUE या फिर FALSE।
आने वाले वीडियोस में हम लोग अदर कैटेगरीज को कवर करेंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे Bitwise Operator, Arithmetic Operator. तो ऐसे ही लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और प्लीज बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि आप लोगों को समय पे, सही समय पे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। So thank you so much दोस्तों, have a nice day, stay safe, stay at your home, take care दोस्तों।